अज हम बराने वाले हैं चाने की दाल की रेसिपी बहुत ही नई रेसिपी हो और बहुत ही टेस्टी है डिफिनेटल आपको वीडियो बहुत ही पसंद आएगा तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अगर अच्छा लगेगा तो लाइक कीजेगा और अपने दोस्तों के शायर जरूर करेगा तो चलिए सुरूर करते हैं बनाना हमने या पर एक कप के करीब में चाने की दाल ली थी और चाने की दाल को मैंने अच्छी तरीके से साफ करके इनको 6-7 गंदी के लिए भिगो लिया था और ये देख सकते ही अब बहुत ही बड़िया तरी लिया है यानि कि बिल्कुल भी इसमे पानी की मात्रा नहीं है आप चाहे तो इसको कपड़े पर डाल के भी सुखा सकते है थोड़ देर के लिए जिससे की जो एक्टा पानी है वो निकल जाए अब हमने एक मिक्शर जार लिया है और जार के अंदर डाल लेना है इस दाल को और हमने ये दाल में बिल्कुल भी पानी नहीं रखा है लेकिन मैंने इसको पोच के नहीं लिया है बस मैंने इनको छनी से छान के लिया है तो हम इसको डाल देते हैं मिक्शर ग्रेंड जार में और इसको हमें बिना पानी के अच्छी तरीके से ग्रेंड करना है लेकिन महीन प्यूरी नहीं बनानी है इसकी तो हम इसको दर्दरा ही पीसेंगे थोड़ा थोड़ा देर रोक रोक की हम मिक्षर को चला लेंगे तो इसको ग्रैंड कर लेते हैं उसके बाद दिखाती हो मैंने इनको ग्रैंड कर दिया है मिक्षर को मैंने रोक रोक के चला लिया है और पानी की मातरा नहीं डारी थी मैं आपको इनका टेक्च्चर दिखाती हूँ यह देखे इस तरीके से बेखे दरदरा ही है मैंने इनको बिल्कुल प्यूरी नहीं बनाया है हम इनको एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे अब मैंने या पर एक कढई को गरम होने के लिए रख दिया है इसमें डालेंगे हम देसी घी मैंने या पर एक चोथाई ngप के करीमें देसी घी लिया है उसको रह्मित में गी की मातरा आप अपने इक्षानुसार कम यह ज summation कर सकते हैं घी अच्छे से मैल्ठोने के बाद हमने विए दाल को पीश के लिया था zodirk tenant आ पाल वह पाल इप और इनको हमें अच्छी तरीक एक मिला लेन तो देख सकते हैं आप मैंने इनको अच्छा से मिला लिया है और लो फ्लेम पे थोड़ी देर इनको भून लिया है आप देख सकते हैं यह बहुत ही हलके होने लगे हैं और इनको बहुत ही बढ़िया से भूनना है जब तक कि इनका कच्छा रेस्ट खाताम ना हो जाए इनको पकान नहीं से ज़्यादा इनको भूनना जुरूरी है जिसमें से जो कच्चे वाली स्मेल आती है ना दाल की वो नहीं आनी चाहिए और बहुत ही बढ़िया वाली कुश्बू आनी चाहिए इनको लो फ्लीम पे हम इस तरीके से लगातार चराते हुए भूनेंगे जब तक हम इनको भूनेंगे इस तरीके से करते हुए हम इनको भूनेंगे मैं इनको लो फ्लेम पे भूल लिया है और आप देख सकते हैं का कलर लगबख चेंज होने लगा है और यह हलके भी हो गए हैं इसी तरीके से हम इनको थोड़ी दिर और होनेंगे जैसे कि इनका कलर चेंज हो जाए और इसमें से जो कच्ची वाली टेस्ट की खुस्पू आ रही है वो ना आए तो थोड़ी दिर हम फ्लेम को बढ़ा के इनको भूल लेंगे जिससे कि यह जल्दी से इनका कलर चेंज हो जाए बस इनको लगातार चराते रहें ताकि यह कढ़ाई में लगे नहीं देख सकते हैं कि बढ़िया से भुन गया है कितना जल्दी color change हो रहा है ये रेखें और इसमें से कच्ची वाली smell भी नहीं आ रही है बहुत ही बढ़िया वाली तो देख सकते हैं यह अपने आप ही निकलने लगा है इसमें से तो अब हम इसमें एड करेंगे कुछ चीजे तो सबसे पहले मैं इसमें डालूंगे दो टेबल स्पून के करेब में दूद का पाउडर आप इसकी जगब पे दूद भी ले सकते हैं पूल क्रीम वाली या फिर अब आप मावा ले सकते हैं खोया ले शक्रीम भी एड कर सकते हैं यह मिल्कपवडर की जग़ह पे अब इनको अच्छे से मिलाएंगे और इसके साथ में हम इसमें डालेंगे दूद यह मैंने या पर दो कप के करिब में लिया है और यह फूल क्रीम मिल्क है थोड़ा थोड में नहीं डालना नहीं तो गुठ्लियां आ जाएंगे फिर उनको खथम करना इसी नहीं हो पाएगा तो अच्छे से मिलाते रहेंगे और दूध को ऐसे बढ़ा लेंगे तो अच्छे से मिला लिख और इस टायमे हमें फ्लेम को मीडियम करके लगातार चलाते रहना है ताकि ये कढ़ाई से लगे नहीं और इनको हमें ड्राइव होने तक पकाना है तो थोड़ा समय इसमें आड करूंगी गरम पानी हल्का सगुंगुना गरम पानी डालने से इसका टेक्शर बहुत ही अच्छा आएगा और जो डाल है वो अच्छे से पत भी जाएगा तो हमने आप एक चोथाई कप के करीब में गरम पानी डाल दिया है और इनको हम अच्छे से मिला करके पानी के सूखने तक इनको मिडियम फ्लेम पे पकाएंगे लगातार चलाते हुए इस तरीके से जिसे कढ़ाई में लगे नह है तो आप एक कप डाल सकते हैं और चीनी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक जो चीनी है वो अच्छे से घुल नहीं जाती इस निक्षर में तो लो लेंपे में चीनी को मिला लेना अच्छे से चीनी अच्छे से घुलने के देशी घी क्योंकि घी डालने से इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा और इसका टेक्शर भी बढ़ेगा तो एंड में हम यहाँ पर एक टेबस्पून घी जरूर डालेंगे अब हम इसको मिला लेते हैं और फ्लेम को हमें कम करके मिलाना है ताकि इसका कलर बहुत ही अच्छा आए और यह बिल्कुल तयार हो जाएगा थोड़ी देर में ही तो इस तरीके से चलाते रहेंगे तो देख सकते हैं आप मैंने इनको लो फ्लेम पे इस तीन से चार मिनिट के लिए भूल लिया है और इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है अब मैं इसमें डालूंगी तो इला ले सकते हैं या फिर सिर्फ किस्मिस डाल के भी बना सकते हैं चार से पांच काजु को मैंने दो टुकड़ों में करके डाला है और इनको हम अच्छे से मिला लेंगे बढ़िया से मिलाएंगे जिसे की ड्राइप और इलाइची के दाने हर जगर मिल जाएं और इनका फ्लेव करती है एक बार आप जरूर ट्राय करिएगा अगर आपको पसंद आएगा तो लाइक कीजिए और दोस्तों को साथ शेयर कीजिएगा अब हम गयास का फ्लें बंद कर देते हैं और देख सकते हैं कि बेशन के हलवे से ज्यादा दानेदार है और बहुत किस्ती है तो एक बार आप जरूर ट्राय करिएगा इसको हम इसको निकाल लेते हैं सविंग बाउल में थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ही निकालेंगे कि यह बहुत करम है अभी और जब भी चाहो आप इसे गरब करके खाएं बहुत इटेस्टी है और बहुत इदानेदार है तो जरूर ट्राय करिएगा और अपने सुझाओ हमें कमेंट में जरूर लिक्के बताइगा आप देख सकते हैं इसका कलर और इसका टेक्शर कितना यमी है आपकी कमेंट्स बह लो तो आपकी पास लोटिफिकेशन आजाए आप ये वीडियो फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कीज़ेगा और अपने दोस्तों को साथ शेयर कीज़ेगा आप ये वीडियो यूट्यूब के साथ साथ फेस्ट बूप इंस्ट्रग्राम और तर मिलती हूँ अगली एक नाइ रिसिपी के साथ बड़ाई